Hello friends, Foundations of R Software के कूर्स में आप सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत सवगत है और आपने देखा कि हमने पिसले कई lecture में हमने data manipulation और data handling की बात करी है और हमने अपने data को handle करने के लिए हमारे छोटी-छोटी जो बिन-बिन operations होते हैं उनके बारे में बात करी है हमने sorting, ordering, इत्यादी की बात करी है तो अब हम उसी direction में आगे बगते हैं और आज हम एक नई topic के बारे में बात करेंगे वो है list पहला सवाल तो ये आता है कि list होती क्या है और उसके बाद फिर हमारे पास कई सवाल आते हैं कि list में अगर हमारे पास एक से ज़्यादा elements हैं उनको हम किस प्रकार से access करें तो चली हम एक उधारन लेते हैं और उधारन के द्वारा हम आपको list क्या होती इसको समझाने की कोशिश करते हैं आपने अपने घर के अंदर देखा होगा कि कभी कभी आपकी माता जी या पिता जी आप से ये कहते हैं कि बाहर जा करके मार्किट जा करके बाजार करके कुछ समान ले आओ अब समान लाने के लिए आप उनसे पूछते हैं क्या-क्या समान आएगा तो आपकी माँ आप से कहती है कि ठीक है दवा आनी है कपड़ आने है सबजी आनी है इत्यादी तो आपके क्या जवाब होता है अरे इसकी मुझे आप एक लिस्ट बना दीजिए बना में भूल जाओंगा और माता जी आपको एक लिस्ट पकड़ा देती है और उसको देख करके आप सामान ले आते हो अब कभी जड़ा सोचाए कि वह लिस्ट क्या होती है और अगर आप उस लिस्ट का स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करिए तो जो हमारे आर्स सोफ़ेर के लिस्ट है वो वही जीजी होती है अब आप अगर ध्याने दीजिए कि जिस प्रकार से आपको लिस्ट दी गई है उसमें पहले नम्बर पे लिखा हुआ है दवायां लानी हैं, दूसरे नंबर पर लिखा है कि कपजी लानी है, तीसरे नंबर पर लिखा है कि कपगल लेकर के आने हैं, आप मैं देखा कि ये तो तीनों चीजे हमारी अलग-अलग प्रकार की हैं और ये अलग-अलग दुकानों में मिलेंगी, लेकिन फिर भी आपने उ जो चीज है वो किस जगह पर लिखी गई है, उसको हम उसका जो इंडेक्स होता है, वहां से एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि पहले नंबर पर आपने लिखा दवाई, दूसरे नंबर पर लिखा सबजी, तिसरे नंबर लिखा कपड़े, अब उससे क्या अड्वांटेज होगा, म के पाद दो आप्शन है, पहला कि आपने देखी हैं, यहां पर लिखा हुआ है, कबजिया, सबजी में कौन-कौन सी सबजी लानी है, तो आपकी माताजी समझ जाएंगी और बता देंगे आपको यह सबजी लानी है, दूसरा आप्शन यह है, कि मा आपने दूसरे स्थान प लिखा, कि जो भी हमने अपनी लिस्क प्यार करी है, उसके अंदर सबसे महत्वपून बात यह है, कि उसमें अलग अलग तरह की चीजे हैं, और दूसरा हमारा, हमने उसके उपर एक ऑपरेशन भी किया, कि हमने उसके किसी particular element को एक्सेस करने की कोशिश करी, और उसको हमने ज करते किया जाए, जैसा कि अगर आप माल दीजे, आपने देखा है कि आपके पास character होते हैं, number होते हैं, आपके पास भिन-भिन तरह के data objects होते हैं, जिनके mood अलग-अलग होते हैं, और आप इन सभी objects को जिनके हमारे mood अलग-अलग होते हैं, उनको आप एक list में लिखना चाहत हो तो उसको करने के लिए हम आर्ट सौफट्वेर में किस प्रकार से कार करेंगे और एक बार लिस्ट में लिखने के बाद हमारे पास उसमें भिन-भिन तरह के operations आएंगे कि हमको उसमें से किसी particular एक जो इंडेक्स पर हमारा नाम लिखा है उसको बाहर करेंगे हम समझेंगे कि हम इस लिस्ट को अपने आर्ट सौफट्यूर में किस प्रकार से क्यार करते हैं लिस्ट के डिफरेंट elements को हम किस प्रकार से access करते हैं और इसके अंदर क्या खास बात होती है और आगे आने वाले लेक्चर में हम और कुछ इसके operation की बात करेंगे तो चलिए हम आज इस लेक्चर को आर्म करते हैं और इस लिस्ट के बारे में समझने की कोशिश करते हैं अब देखिए पहला सवाल तो यह यह आता है कि लिस्ट होती क्या है यह हमारा लिस्ट के अंदर हमारे वेक्टर मैट्रिक्स अरे यह हमारे जो अलग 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 प्रकार के object होते हैं जिनके हमारे mode अलग अलग होते हैं उनको हम एक साथ लिखते हैं कैसा कि आपने देखा कि हम लोग जभी data vector की बात करते हैं तो data vector में हमारे पास या तो सारे सारे numeric data हो सकते हैं या उसमें से character data भी हो सकते हैं जैसे नाम तो उसी प्रकार से यह जो हमारा लिस्ट होती है यह भी हमारी एक special type का object होता है जिसके अंदर हम भिन-भिन प्रकार के data को store कर सकते हैं और लिस्ट के अंदर सबसे खास बात यही होती है कि जिस तरह से हमारा कोई अगर एक numerical data vector होता है या हमारे कोई matrix होती है जो numerical होती है तो जब तक कि वो numerical नहीं होंगे हम उसके उपर कोई भी matrix operation या number के उपर कोई भी operation नहीं कर पाएंगे तो उसी प्रकार से लिस्ट के लिस्ट है उसमें से बारे जो उसके elements होते हैं उनके जो modes होते हैं वो भी अलग-अलग हो सकते हैं आपने अभी पिसले lecture में mode के बारे पहा था कि हमारे पास कई सारे modes होते हैं numerate character उसी हमने एक list की बात भी करी थी और इस list के अंदर हमारे पास कोई भी number या character के अलावा जो हमारे structured objects होते हैं वो भी हो सकते हैं structure objects का मतलब क्या है कि हमारा जो data है एक किसी particular करीके से उसको store किया गया है right कैसे कि हमारा list है data frame है हित्यादी अभी एक list और data frame के बारे में हम बात करने वाले है list के बारे में आज बात करेंगे और data frame को हम आगे आने वाले lecture में बात करेंगे अब आपको हम यहाँ पर कुछ ऐसे उधारन देना चाहते हैं जिसके दौरा हम आपको यह बता सके कि list के अंदर हम क्या क्या कर सकते हैं तो मन लिजिए कि हमारे पास कोई एक list हमने तय और double bracket के अंदर हम लिख देंगे जो भी हमारा index है तो अगर हमने ऐसे करके लिखा है x और double bracket के अंदर लिखा हुआ है 5 इसका मतलब यह है कि यह हमारी list का जो 5 वा element है यह उसको indicate कर रहा है यह उसको access कर रहा है उसी प्रकार से हम list के अंदर एक element के साथ में हम कई सारे elements को भी एक साथ access कर सकते हैं अर्थाथ हम list के अंदर जो हमारी एक sub list होगी इसको भी हम access कर सकते हैं उसको extract कर सकते हैं बाहर जैसे कि अगर हम ने लिखा कि यह हमारी कोई है list इसके अंदर हमने लिखा x और इसके बाar हम उनले बिख दिया c two comma five तो इसका मतलब यह है कि हमने यहाँं मैं अपनी आपनी जो मारी ऑफ स सक، जिसके अंदर हमारे दूसरे और पांचरवे deserved जूरार है ओर साथ ही जो मारी लिस्ट होता ही उस में इंडेक्स के साथ में उनको हम एक नाम भी दे सकते हैं जैसे कि हमने अगर माल दीजे अपने किसी list का नाम दी है students right उसके अंदर हमारा कोई element है उसका नाम है students इसको हम जैसे हमने लिखा x और double bracket में हम लिख देंगे double quotes के अंदर students तो यह हमारा उस data को access कर लेगा और यही कार हम ऐसे भी कर सकते हैं कि अगर मुझे को अपने इस list में से इस students को call करना है तो हम ऐसे भी सकते हैं x dollar students इसके बारे में अभी हम और भी आपको विस्तार से बताएंगे लेकिन मैं आपको सिर्फ खाली यहां पर यह बताने के कोशिश करना हो कि list के जो हमारे element है उनक हम index के द्वारा और नाम के द्वारा दोनों के द्वारा access कर सकते हैं यह बिल्कुल वैसे ही है तो जैसा मैंने आपको भी उधारा लिए कि आप अपनी माताजी को phone करके यह पूछते हैं कि आपने list में दूसरी number पर जो भी लिखा है उसमें क्या-क्या समालना ना है या आप यह भी कह सकते हैं कि आपने जूस में list में सबजियों का नाम लिखा हुआ है उसमें से कौन-कौन सी सबजिया आनी है राइट अब एक बहुत ही आसान सा सवाल हम सबके दिमाग में आता है कि जब हमने data vector की बात करी थी तो उसमें भी हमने कहा था कि हम अपने numerical और जो character हैं इस तरह के हमारे जिनके अलग-लग modes हैं उनको हम एक साथ लिख सकते हैं तो और यही काम हम आपको list में भी करके बता रहे हैं तो दोनों में क्या फरक होता है तो data vector में आपने देखा कि हम अगर अपने operation की बात करते हैं तो जब तक हमारे पास उसके सारे-सारे elements का mode save नहीं ह सकते हैं और इसके लिए हमारे जो भी हमारा vector होता है उसमें सारे elements का हमारा जो mode है एक सा होना चाहिए लेकिन list में जो हमारे elements होते हैं उनके modes हमारे अलग-लग हो सकते हैं अर्थात कि उसमें से हमारा character भी हो सकता है numeric भी हो सकता है इत्यादी तो अब इस concept को जरह हम यहां प दो matrix लेते हैं यहां पर दो matrix लेते हैं उनका नाम मैंने x1 और x2 दे दिया तो जो x1 हमारी है और x2 हमारी यह हमारी two cross two की matrix है x1 matrix में हमारा data है one two three four जो row wise arrange है और जो x2 matrix है उसमें हमारा data है five six seven eight यह हमारा row wise arranged है okay तो अब देखिए यह आपका x1 हो गया यह आपका x2 हो गया अब हम दोनों को जब add करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा x1 plus x2 तो देखिए इसमें से इसका one plus five करके आपको six मिल जाएगा जिस प्रकार से matrix का addition होता है और यहां पर हो जाएगा और आपको यहां पर एक उत्त पर मिल जाएगा अब हम क्या करते हैं इसमें से जो x1 matrix है उसमें से दूसरी और पहले column पर जो हमारा एक element है उसको हम replace कर देते हैं और वहां पर हमने लिख दिया hello double quotes के अंडर तो अब देखिए जो आपकी नई matrix बन जाएगी x1 वो कैसी बन जाएगी इस प्रकार की यह element गया character हो गया तो जो हमारी पहले हमारी matrix थी x1 आप इसका अगर mode देखेंगे तो यह तो देखिए numeric आएगा और जब आपने इस x1 को बदल दिया तो आप इसका देखिए जो आप अगर क्रोश्य करेंगे तो इसका mode आ जाएगा character अब आप जब यहां पर x1 plus x2 करेंगे तो यह आपको error देदेगा right अब हम जड़ा सा आपको यह बताते हैं कि list को हम किस प्रकार से क्यार करते हैं अब अगर माली यह मैंने यहां पे वही दो matrix ले ली x1 और x2 जिसमें हमारा one two three four data है और five six seven eight data है right अब हम जड़ा सा इन दो matrix की एक हम list क्यार करते हैं तो देखिए हमने पे command लिखा list यह हमारा command होता है कोई भी list को क्यार करने के लिए और उसके बाद parenthesis में हमने लिग दिया x1 और x2 और x1 की बाद मैंने लगाया comma और फिर लिग दिया x2 तो इसी प्रकार से अगर आपके पास दो से ज्यादा element है आप उसको भी comma के द्वारा separate कर सकते हैं और इस से जो भी list आई उसको मने एक नाम दे लिया mat list तो जब देखी यह mat list आया तो देखे आपका इसका structure कैसे आया यह जो मैट्रिक्स सबसे पहले आ गई यह आपकी कौन सी मैट्रिक्स है यह आपकी X1 मैट्रिक्स है और यह जो दूसरी मैट्रिक्स आ गई यह आपकी कौन सी मैट्रिक्स है यह आपकी X2 मैट्रिक्स है और साथ में जरा आप ये भी एक ध्यान दीजिए कि यहां पर ये क्या लिखा हुआ है देखिए यहां पर दो स्क्यार बैकेट को एक साथ लिखा गया है ऐसे करके और उसी प्रकार से आप अगर यहां भी दियान दीजिए तो देखिए, यहां भी दो square brackets को लिखा गिया है, तो यह जो square bracket के अंदर, जो हमारी यह number लिखे हुए है, one और two, यह हमारी इस list में, x1 और x2 का जो address है, जो उनका index है, उसको लिखाने की कोशिश कर रहे है, अगर आपके नीचे आजाते हैं, और वहां पर लिखा होता है, double square bracket में तीन, चार इत्यादी, अब तो यह तो आपने एक list क्यार कर ली, अब सवाल यह आता है कि आप list के जो elements हैं, उनको आप किस प्रकार से access करना चाहेंगे, कि अगर आपको देखना है कि इस list में पहरे स्थान प लिखते हैं, mat list, और फिर हम square bracket में उसकी जो location है, उसका जो index है, उसको लिख देते हैं, तो देखिए मैंने लिख दिया यहाँ पर square bracket में लिख दिया one, अर्थात हमको इस mat list में जो पहले स्थान पर जो भी object है, वो हमको देखना है कि क्या है, तो यह आपको outcome देदेगा, दे जो आपकी इस list में पहली जगह पर थी, और उसी तरह से आप अगर लिखोगे mat list और square bracket में लिख दोगे two, तो यह आपको देखिए जो दूसरी matrix है, x2 यह आपको देदेगे, और आप देखेंगे ती यह आपकी दूसरी position पर ही तो लिखी हुए थी, और थात कि अगर आपक अपने इस list में से किसी object को call करना है, तो आप उसकी जो location है, position है, आप उसको square bracket में लिख करके, जब R console में देदेगे, तो वो आपको उस location पर जो हमारा object है, उसकी information देदेगा, तो चलिए, अब हम आपको जला सा, यह operation R software में करके दिखा देखिए, और देखिए, इसका screenshot भी है, right, तो चलिए हम यह इन दोनों matrix को हम यहां पर पहले क्यार करते हैं, तो यह matrix हो गई X1 और उसी में आपका देखिए, जो अगली matrix है, X2 उसमें क्या है, डेटा आपका 5 से 8 तक है, और इसका नाम क्या है, इसका नाम है, X2, तो इसको मैंने कर दिया X2, तो देखिए, X1 आपका क्या हो गया? यह हो गया, X2 आपका क्या हो गया, यह हो गया? और अगर आप X1 प्लस X2 को आप अगर आट करते हो, तो अधिए, इसने आपको दोनों का sum दे दिया, अब हम क्या करते हैं? कि यहां पर जो आपने यह X1 और X2 है, इसमें से हम X1 में जो हमारा दूसरी र इसको हम यहां से रिप्लेस कर देते हैं सपोर्ज मैंने कर दिया एपल तो देखिए आपकी X1 मैक्रिक्स क्या आजाएगी ऐसे आगी अब लेकिन आप अगर X1 प्लस X2 करेंगे तो देखिए आपको उत्तार नहीं देगा क्योंकि दोनों का मोड बदल चुका है तो आपने देखा कि अगर दो एलेमेंट्स का मोड अगर हमारा बदल जाता है तो उनके हमारे मैथमेटिकल ओपरेशन अलग अलग हो जाते हैं तो अब हम जड़ा से अपनी यहां पर जो अपनी पहले वाली X1 मैक्रिक्स है हम उसी को ले लेते हैं X1 पही यह हो गई और X2 पही यह हो गई अब हम इस ही के अंदर अपना हम देखें जो लिस्ट ऑपरेशन है हम उसको यहां पे दिखाने की कोशिश करतें जो आपने यहां पहीं यहां बनाया है så इसका मैने कर दिया Soznit इसके मैंने दिया list और parenthesis में मैंने लिग दिया x1, x2, अब आप अगर mat layer list की आप अगर value देखेंगे तो देखें आपको क्या मिल जाएगी, यही दोनों matrix हैं, यही तो मिल जाएगी आपको, देखें, चलिए मैं इसको आपको फिर से साफ-साफ में आपको दिखा देता हूँ यह हो गया, अब यहां पर mat list में जब अगर आपको अपने पहले element पे जो value है, यह आपको निकालनी है, तो आपने लिख दिया mat list 1, और इसी प्रकार से अगर आपको जो दूसरे number पर value लिखी है, उसको निकालना है, तो आपने कर दिया mat list 2, देखें, आपको इसकी matrix है, उसक हम एक और दारग यहां पर लेते हैं, जहां पर आप अगर ध्यान देंगे, हमने तीन अलग-अलग करीकी के objects लिए है, और उसे मैंने list को ख्यार करने के कोशिश करी है, जो मैंने देखिए, पहला मैंने vector लिया है, यह मैंने लिया है, एक characters का data vector है, water juice lemonade, और जो मैंने दूसर लिया है, यह एक number है, जहां पर हमने command use किया rep, अर्था 1234, यह जो हमारे number है, यह हमारे option का उप्योग करते हुए, दो बार repeat हो जाएंगे, तो यह हमारा numeric हो गया, तो पहला हमारा हो गया character, और दूसरा हमारा हो गया numeric, साथ ही मैंने एक और यहां पर value ली है, third value, जो आपक matrix है, जिसमें आपका data आपका 5678 है, राइट, तो इन तीनों को हमने यहां पर comma के द्वारा separate करके मैंने लिखा, और उसके बाद मैंने यहां पर लिख दिया list, तो जब इसको मैंने execute किया, तो जो भी outcome आया, उसको मैंने store कर लिया, Z1 के अंदर, अब देखे, आपको Z1 कैसा दिखाए देगा, ऐसा दिखाए देगा, राइट, जो पहले नंबर पर दिखी आया है, यह आपका water juice lemonade, यह कहां से आया, यह यहां से आया, दूसरे नंबर पर क्या आपका क्या है, 11223344, यह कहां से आया, यह आपने जो rep command लिया है, यह आपका वहां से आया, और तीसे matrix, यह कहां से आया, यह यहां से आया, अब आप जना सा यहां पर एक चीज का ध्यान दिजिए, इसको मैं आपको बाद में दिखाऊंगा भी, z1 के नीशे देखी, यह क्या लिखा हुआ है, यहां पर double packet में लिखा है one, यहां पर लिखा है double packet में two, और यहां पर double packet में लिख हुई है, वो देखिए कैसे लिखी गई है, वो देखिए, उसको मैंने single packets में लिया हुआ है, यह हमारी पहली value है, यह हमारी दूसरी value है, और यह हमारी third value है and so on, अब जड़ा से हम इसमें से कुछ operation करते हैं और जड़ा से हम यह निकालना चाहें अगर कि हम z1 और z2, z3 पे ह हम अपने भिन-भिन तरीके के operation किस प्रकार से करेंगे, तो देखिए, यह तो आपका screenshot हो गया जो आपने भी किया है, अब मैं यहां से जो आपकी इस list में जो लिखा है जूस, इसको मैं बाहर निकालना चाहता हूँ, तो देखिए, मैं यहां पे किस प्रकार से कार करता हू मैंने यहां पे लिखा list का लिखा नाम Z1 और उसके बाद मैंने यह जो double square bracket है था जैसे यह लिखा one और इसको मैंने फिर से square bracket के अंदर बन कर दिया, मैंने यह लिखा, तो इस ने देखिए आपको क्या होते दे दिया, water juice lemonade, तो अगर आप इसको समझने की कोशिश करिए अग तो देखिए क्या है, हम इस software का जो outcome है, यहां से देखते हैं, यह बने लिखा है Z1 और उसके बाद यह जो हमारा double bracket में address लिखा हुआ था, जब हम इसको लिखेंगे यहां पे, इसको उठा करके इसके साथ में लिख दिया, तो उसने मुसको यह जो पूरा water juice lemonade दे दिया, उस का objective यह है कि हमको यह जो juice लिखा है, इसको मुझे बाहर निकालना है, right, तो यह देखिए, यह juice कहां पे लिखा है, यह आपकी दूसरी position पर लिखा हुआ है, right, अब हम क्या करते हैं, हम आपको यहां पे दो option लिखाते हैं, एक सही होगा, एक गलत होगा, लेकिर हम यह समझन जो मैंने single bracket में लिख दिया two, क्योंकि हमारे juice की position क्या है two, लेकिन जब आप इसको execute करेंगे तो यह आपको उत्तर देगा null, right, लेकिन आपको निकालना क्या था, आपको निकालना क्या था juice, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कि जो आपका सही address है, उसको आप दे देना पड़ेगा, जो पहली जगह का जो सही address है, double square brackets में दिया हूँ है, देखिए आप अगर यह देखेंगे, तो यह शीज मैंने यहाँ पर copy कर दी, और उसके बाद मैंने फिर जो दूसरी position पर जो भी हमको चाहिए, उसके लिए मैंने लिख दिया two, तो यह उसका दोसका index हो गया, और जब आप इसको देखेंगे, तो आपको इसका outcome मिल जाएगा juice, जो इसमें second position पर देखी, यहाँ पर लिखा हुआ है, तो देखिए हमने क्या किया, यहाँ से हमने लिए z1, फिर यहाँ से हमने लिए square bracket 1, जो भी इसका address और फिर हमने देखिए, यह ता हमारा square bracket 1, यह हमारा square bracket 2, और यह हमारा square bracket 3, जो मने यहाँ पर लिख दिया square bracket 2, ऐसे करके, अब देखिए, यहाँ पर यह जो आता है null, यह क्या चीज़ है, आपको याद होगा कि हमने कुछ lectures पहले NA और NULL null की बात करी थी, और उस वक्त मैंने आपको एक उधारग लिया ता है कि कि इसी स्कूल में कुछ बच्चों का admission होना है और इमतहान में कुछ बच्चों का admission हो गया, कुछ बच्चों का नहीं हुआ, तो आज class में एक हमारा बच्चा जिसका admission हो गया था, वो absent है, तो उसके नाम के आगे attendance register में लिखा जाएगा absent, लेकिन अगर कोई एक ऐसा student जिसका स्कूल में admission ही नहीं हुआ था और वो आज स्कूल में नहीं आया है, class में नहीं आया है, तो उसके आगे क्या लिखा जाएगा null, क्यों? क्योंकि null कभी वहाँ पर exist ही नहीं करता था, वो student कभी उस स्कूल का छात्र था ही नहीं, वो कभी exist ही नहीं करता था, इसलिए हमने लि राइट, अब हम गरा से देखिए आपको यही चीज आपको R software में करके दिखाते हैं और देखिए इसका outcome दिया हुआ है, तो सबसे पहले ज़र हम अपनी इस list को यहां पर कयार कर लेते हैं, जिसको की हम फिर आपको यहां पर करके दिखाएंगे, हम इसको यहां से copy कर लिया और अब इसको हम अपने इस R software में में इसको हम इस कर देते हैं, चलिए देखिए यहां पर करते हैं, हम सबसे पहले हम अपनी screen को clear कर लेते हैं, तो यह command एकि मैंने paste किया, तो यह देखिए आपका आगया list ऐसा, अब देखिए यह आपका क्या है, one, यह है two double brackets में और यह है three तो अगर आपको किसी particular element को call करना है, तो अगर आप इसमें से आप इसका अगर नाम दे देते हैं, suppose z1 is equal to this list, तो देखिए आपको यहां पर मिल जाएगा यह z1, right, तो देखिए तो अगर आप z1 और साथ में यह double square bracket में address लिखा है, आप उसको लिखेंगे तो आपको यह पह double brackets में आप अगर लिखेंगे two, तो देखिए आपको दूसर element मिल गया, और double brackets में आप अगर लिखेंगे three, तो देखिए आपको third element मिल गया, right, अब अगर आपको अगर यहां पर अगर आपको इस juice को बाहर अगर निकालना अगर है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, अपना z1 और अपना जो भी address है, उसको मैंने double brackets में लिखा one, अब इसके बाद में हमको देना पड़ेगा two, तो देखिए इसने आपको देदिया juice, उसी प्रकार से अगर आप यहां पर लिख देंगे three, तो आपको मिल जाएगा lemonade, और अगर हम यहां पर मालिए अपने इस double bracket कीजएग तो आप देखिए क्या हो जाएगा, यहां जाएगा null, यहां को मैंने करके दिखाया था, right, तो चलिए अब हम इस lecture में यहां पर रुखते हैं, और आपने देखा कि मैंने इस lecture में आपको list के बारे में बताया, और list को किस प्रकार से create करते हैं, इसके बारे में बताया, और list इसके अंदर हमारे बहुत सारे operations होते हैं, तो आज मैं यहीं पर रुखूँगा और आपको request करूँगा जना इस concept को दिमाग में बचाने की कोशिश करिए, और यह जो हमारे single brackets हैं, double brackets हैं, इस तरह के इस्तमाल हैं, इनको समझने की कोशिश करिए, और साथ में कुछ exercise करिए जैसे मैंने आपको जो Z1 list दी है, उसके इंटर जो हमारा third element है, वो हमारा है matrix, अब matrix में अगर आपके जो elements हैं, उसको आप किस प्रिकास से access करेंगे, अगर आप Z और double bracket में 3, उसके आगे 1 या 2 या 3 या 4 single bracket में लिखते हैं, तो क्या होगा, यह जनल सा आप एक बास समझने क कोशिश करिए, वह जो भी हो रहा है, वह तो R कर रहा है, लेकिन वह क्या कर रहा है, यह समझना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि जो आपको कार करना है, उसको किस प्रकार को से R से करवाना है, यह command तो आप ही देंगे, उसके लिए यह बहुत आवश्यक है कि R किस प्रकार से कार कर रहा है आप उसको समझ जीए और साथ ही आप इसमें से भिंद्बिंत रहे के जो हमारे डेटा ऑब्जेक्ट से कोई करेक्टर है कोई न्यूमरिक है इत्यादी हैं आप उनके कॉमरिशन लीजिए और साथ में उनकी पर्टिकलर को आप यहाँ पर एक्सेस करने की कोशिश करिए और अगले लेक्टर में हम आपको लिस्ट से समंधित और वीजिए हमारे ऑपरेशन से उसके बारे में बताएंगे तब तक के लिए गुडबाई कर दो